Bernoulli's Principle या Bernoulli's Theorem के Accordingly इसका दूसरा नाम है Energy Conservation मतलब अगर कोई liquid pipe में move कर रहे है, flow कर रहे है तो आप यहाँ पर total energy निकालने है liquid की total energy में कितनी type की energy में liquid की तीन pressure, potential और kinetic यहाँ पर निकालने, यहाँ पर निकालने, यहाँ पर इस point पर निकालने यहाँ इस point पर निकालने, total energy का sum सेम रहेगा अगर liquid उपर जा रहे है और potential की value बढ़ रही है तो kinetic घटेगी घटेगी, ले रहे हैं तक तो कोई एक energy घटेगी और एक energy बढ़ेगी, doubt इसमें point समझ में आ रहे हैं यहाँ तक, तो इसको लगाना कैसे है पहले इसको देखते हैं और फिर मैं definition पढ़ूँगा और है क्या Bernoulli's उसको बताता हूँ, फिलहाल के रिए Bernoulli's theorem के accordingly जो end result है, वो यह है कि sum of kinetic energy per unit mass प्लस potential energy per unit mass, प्लस pressure energy per unit mass का sum किसी भी point पे will remain safe, यह मुझे प्रूव करना है definition बड़े ध्यान से पढ़ेंगे, पर definition के accordingly उसने यह बताया, it states that total energy that is sum of pressure kinetic and potential of, आपने ऐसा ही लिखना paper में कि total energy का constant है जी, नमबर नहीं मिलेंगे, ऐसे लिखना है, total energy bracket में तीन टाइप के energy, of an incompressible, यह लिखना है compressible liquid नहीं होना चाहिए, अगर compressible liquid हो गया, दब गया अंदर जाके, तो bulk modulus के application है और हमने bulk modulus इसे consider नहीं करना, तो incompressible liquid, non-viscous liquid, पता लगे यह विसकस शहद डाल दिया और शहद निकालना मुश्किल हो गया, ऐसा नहीं डालना, पानी डालना है, मतलब कि non-viscous liquid जिसमें frictional forces बहुत कम है in a steady flow, turbulent पर यह नहीं लगती, यह steady पर लगती है, streamlined flow पर लगती है, in a steady flow, through a pipe remains constant तो total energy का sum constant रहेगा, throughout the flow, provided there is no source or sink of the fluid along the length of the pipe मतलब रास्ते में ऐसा नहीं, कि बीच में hold का रहूं, और leak रुक और kya pipe पानी जो है वो नीचे गिरता रहे यह नहीं, यह नहीं होना चाहिए और नहीं सेंग का निकलने का रास्ता नहीं होना चाहिए, और source भी नहीं होना चाहिए पता लगी आपने को और पाइप लगा दी और वहासे पानी देना शुरू कर दिया आपका पानी पाइप का पानी भी आ रहा है आपका भी आ रहा है और एंटर कम रहा है और बाहर ज्यादा निकल रहा है यह भी जोना चाहिए तो definition आपने ऐसे ही लिखनी है फिर आपने proof में ऐसे लिखना है imagine an incompressible non-viscous बार-बार लिखना है यह भई मैंने incompressible non-viscous fluid लिया pipe के अंदर move कर रहा है और varying cross section तो varying cross section लेना है एक बड़ा और एक छोटा और यह liquid का level है यह area क्या है इसका a1 है इसका a2 है velocity entry की v1 है बहार निकलने की v2 है और यह h1 highट पर है pipe यह h2 हाइट पर है pipe यह अपने constituents करने है थीक इसके अंदर वो कहा रहा है liquor जो enter करता है वो A1 area में enter करता है, velocity V1 से enter करता है, जो exit करता है वो A2 area से exit करता है, और V2 velocity से exit करता है, रो इसमे density of liquid है, underline या दालो, M का मतलब यहाँ पर mass नहीं है, यहाँ पर mass flowing per second है, इसको करो, highlight करो, M का मतलब mass मास नहीं है, मास फ्लोइंग पर सेकंड है, तो M is the मास फ्लोइंग पर सेकंड आफ दी लिक्वर्ड, ठीक, M is the मास फ्लोइंग पर सेकंड, अक्कॉर्डिंग तो एक्वेशन अफ कॉंटिनिटी, A1 V1 is equal to A2 V2, वॉल्यूम एंटरिंग and volume coming out per second will remain same, A1 V1 is equal to A2 V2, रो से multiply कर दिया, तो यह क्या गया, मास फ्लोइंग पर सेकंड, मास फ्लोइंग पर सेकंड और इसका symbol क्या है M, तो यहाँ पर M का मतलब मास नहीं है, मास पर सेकंड है, तो यह यह भी clear है, इस equation से A1 V1 equal to A2 V2, किसके equal है M by row, row right पर आगया M by row, यह step भी clear है, ठीक है, A1 V1 A2 V2 is equal to M by row, अब यह important, असली चीज़ यह है, देखो क्या चीज़ है यह, इसको ऐसे समझते है, network done on the fluid by pressure energy per second, देखो एक logic समझो, पानी उपर चड़ रहा है, पानी कभी उपर अपने उपनी चड़ सकता, तुमने नीचे से क्या लगाया, pressure, कोई pump लगाया, कुछ तो pressure लगाया, जिससे की पानी उपर चड़ा, और उस pressure की वज़े से पानी भाग भी रहा है, और उपर भी चड़ रहा है, भागने का मतला kinetic energy भी acquire कर रहा है, और साथ में potential भी acquire कर रहा है, तो pressure energy ने work done किया, जिससे दोनों energies create हो गई, तो pressure energy ने कितना work done किया, इसको समझ लेते हैं, जड़ा एक चीज़ याद करें, work पा energy में किया था हमने, एक term थी power, जिसका formula क्या था, work done upon time, work done per unit, second is power, ऐसे ही था, और work done को क्या ल time, second के जगा time, इसकी जगा क्या लिख सकते हैं, velocity, तो work done per second का मतलब क्या होता है, force into velocity, और liquids में work done per second का मतलब force की जगा लिखो, pressure into area into velocity, तो side पे note कर लेना, paper भी लिखने हैं जो इतनी तर्म आपके understanding के लिए, कि मैं अगर यहाँ पर work done per second की बात करूं, तो इसका मतलब pressure into area into velocity, यह आपके पास क्या आएगा, work done per second, और यह work done per second किसकी वज़े से आएगा, due to pressure, यह pressure की वज़े से आएगा, तो याद रखना, work done per second का मतलब है, यहाँ पर pressure into area force, force into velocity, तो शुरू करते हैं, work done per unit time, जो pressure energy per second की value नीचे कितनी लगेगी, P1, A1, B1, बढ़ नीचे pressure ज़ादा होगा, तभी उपर पानी चड़ेगा, तो यहाँ पर क्या करेंगे, P1, A1, B1, और उपर work done per unit time, पानी को बहर निकालने का कितने है, P2, A2, B2, तो चेंज कितना हुआ, P1, A1, B1 में से P2, A2, V2 minus, तो यह क्या आया, left side पे क्या आया, pressure energy per second का work done, this is work done per second due to pressure energy, तो पहला step समय में आया यहाँ तक, pressure energy ने per second यह work done किया, इस से क्या हुआ, increase in potential, increase in kinetic, increase में क्या हुआ, final potential minus initial potential, change in potential, और this is change in kinetic, अब important यह है कि यहाँ पर पहली term 1 है और दूसरी term 2 है, initial minus final, और यहाँ पर final minus, initial ऐसा क्यों, यह तो हमें पता ही है, final initial होता है, इसमें ऐसा क्यों, क्योंकि नीचे का pressure जाद है और उपर का कम है, तो change तो positive तो भी आएगा न, तो इसके अंदर से, इसके units क्या है ब work done per second, work done per second, इसके units क्या है, कानेटिक एनर्जी पर second क्यों? हाँ, change in kinetic energy per second है क्या है और अगर नहीं है, फिक units कैसे balance हो गए, मैं बोल रहाँ, left side पर work done per second है, joule per second है, तो यह भी तो joule per second होने चाहिए, मैंने mark करवाया था special, M का मतलब kg नहीं है, mass नहीं है, mass पर second है, तो kg per second है, इसलिए यह change in kinetic energy per second है, यह change in potential energy per second है, तो change in pressure energy per second, will give rise to change in kinetic energy per second, will give rise to change in potential energy per second, तो अब unit segment balance हो गए, अब इसके अंदर से A1, V1, A2, V2 हमने अलड़ी निकाल रख है उपर कितना, M by rho, तो M by rho को यहाँ पर put कर दिया, M, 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 sub cancel, 1 वाली term इदर, यह वाली 1 वाली term इदर, वो वाली H1 वाली term इदर, और सारी 2 वाली term इदर, आप चेक कर लो, Bernoulli's theorem प्रूव हो गई, starting के और ending point पर, that is sum of pressure energy per second, kinetic energy per second, potential energy per second की जगह ऐसे बूलेंगे इसमें, potential energy per unit mass, जो मैं लिखवाया था, kinetic energy per unit mass, pressure energy per unit mass, इनका sum क्या है, constant, और सिरफ 2 points corner के नहीं, तुम कहीं पर भी लगा लो, इनका sum तो हमेशा constant ही होगा, तो यह equation आपने याद दखनी है, numerical के अंदर Bernoulli's में यह equation चलेगे, ठीक, तो जब paper में आएगा state and proof Bernoulli's, statement वैसी लिखनी है, equation लिखनी है, फिर proof में यह पूरा ऐसा ही लिखना है, फिर कभी कभी कई लोग Bernoulli's ऐसे लगाते हैं यह numerical में, कई लोग ऐसे लगाते हैं, इसमें row से multiply कर दो दोनों sides को, तो row इदर चला गया, row इदर चला गया, और उसी तरीके से ऐसे भी लगाते हैं, कि तुम इस पूरी term को row into g से, या इस पूरी term को g से divide कर दो, तो p by row into g, v square by 2g, और यह h, तुमारी मर्जी है, ऐसे, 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 मैं ऐसे लगाता हूँ, तो फिर आप कहोगे, फिर आप नहीं कियों कर भाई, एक, अगर आपकी book ऐसे लगाए, आपको पता होना चाहिए, और दूसरी, यह जो पहली term है, p by row g, इसे underline कर लो, इसे pressure head बोलते हैं, कभी-कभी numerical आ जाता है, find pressure head, तो pressure head में p by row g, और v square by 2g को बोलते हैं, velocity head, और h को बोलते हैं, elevation head, तो कभी बार elevation head पूछ देता है, तो वो इसका मतलब h पूछ रहा है, ठीक है यह आतर, बस यह चीज़ बता होनी चाहिए, और यह paper में नहीं आतनी limitations, बस आपकी knowledge के लिए, जब Bernoulli's को proof किया गया, कुछ बातों को neglect किया गया, पहले, Bernoulli's equation is idly applied to a fluids, with zero viscosity, आपने note किया, मैंने eta को considering नहीं किया, जब कैसा हो इसकता, leak load is move करेगा, तो force of friction तो होगी, eta तो होगा, viscosity तो होगी, हमने non-viscous, pure non-viscous leak load, eta लिया ही नहीं, number two, Bernoulli's equation has been derived on the assumption, that there is no loss of energy due to friction, हमने बिल्कुल भी friction की forces, ना surface की friction, ना अंदर की friction को consider किया, जब कि pipe की भी friction होती है, तीसरी, Bernoulli's equation is applicable only to incompressible fluids, क्योंकि अगर मैंने compressible ले लिया, तो मुझे bulk models लेना पड़ेगा, और मैंने बिल्कुल भी ले लिया, next step, Bernoulli's application is applicable only to streamlined flow, turbulent में यह applicable नहीं है, और Bernoulli's equation does not take into the concentration, the angular momentum of the fluid, fluid घूम घूम के भी तो जाता है, molecule घूम के जाता है, घूम ने का हमने कोई consideration की नहीं, हमने simple kinetically, half i omega square लिया ही नहीं,